हेलो दोस्तो मेरा नाम देवीर और आपके अपने development channel राज मेसन में आपका स्वागत है दोस्तो हम आए थे आज हम से आज मसूरी से आगे पचास km ग्हणोलती पड़ता है तो हम यह काम कर रहे हैं आज हम आपका वीडियो में दिखाएंगे पलास्तर पर गिरिमाला कैसे लगाया जाता है तो दोस्तो वीडियो के अंत तक बने रहे आज हम आपको अंत में बहुत महत्पून जानकारी आपको देंगे दोस्तो देखे पहले आप यहां का नजारा दोस्तो हम यहां आए हैं गनोलती पढ़ता है दोस्तो मर्सुरी से करीब 50 किलो 15-200 mm ढोर हम इसे में रूचे होए हैं और हम कारीय कर रहे हैं दोस्तो तो दोस्तो आईए आपको दिखाते हैंज शब से पहले दोस्तो जैसे कि आपको लेना है इस तरह से लगाना है दोस्तों एक बात का दिहान देए आपको उपर से नहीं लगाना है पूर अगर लगाया तो दोस्तों इसमें जो ताजा होता है इसमें घहर पड़ जाएगी और यह नीचे को रावन हो जाएगा और प्लास्तर अच्छा नहीं लगेगा तो आपको नीचे से इस तरह आपको लगाना है तो देखें दोस्तों कितने सफाई आ रही है तो आपको इसी तरी से नीचे से उपर की साइड आपको लगाना है जैसे कि हम लगा देए इस तरे देखे आप दोस्तों कितनी सपाई आई है दोस्तों जो हमने आपको बताई थी कि अंत में आपको एक बात बतानी है तो यह बात यह है दोस्तों आप जैसे कि रिमाला दुकान से नया करीते हैं तो उसको कुछ दिन चलाना है गिसाई करनी है ना कि नया एकदम से ही उज़ करना है तो दोस्तों यह हमारी वीडियो परसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राब कीजिए